Today our topic is standard input. Input जो हम कीबोर्ड के थ्रू कोई भी चीज़ देते हैं सिस्टम को that is called input. By default the term standard input refers to the input given via keyboard. C plus plus uses cin stream. जैसे आप सी में यूज़ करते थे स्कैन एफ इसमें हम यूज़ करते हैं C in C in statement जो है वो डाटा की इनपुट के लिए इस्तेमाल होती है। Cin stands for console input. C plus plus handles standard input by applying extraction operator. जैसा कि पीछे हमने इनपुट में पढ़ा था इंसर्शन ऑपरेटर इस्तेमाल होता है तो इन सी इन में हमारे पास extraction operator greater than symbols जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। The operator must be followed by a variable. Variable इसके बाद जो है सीन के बाद एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर आता है और एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर के पास हमारे के बाद हमारे पास कोई भी वेरिएबल आ जाता है। तो एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर जो है उसकी लेफ़्ट हैंड साइड पे लेफ़्ट हैंड साइड पे सीन और राइट हैंड साइड पे वेरिएबल, जैसे कि नीचे एग्जांपल्स भी दी हुई हैं। सी इन एक्स और एक ही सी इन स्टेटमेंट में आप तीन वेरिएबल्स को एक साथ भी कीबोर्ड से जो है वो एंटर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास प्रोग्राम है 4.9 write a program that input name age and address from the user and then displays these on screen. आप नेम एज और एड्रेस एंटर करेंगे। नेम हमारे पास नेम और एड्रेस जो है वो हमारे पास करेक्टर डेटा टाइप है और एज जो है वो हमारे पास इंटीजर डेटा टाइप होगी। जैसा कि अब उसने आगे उसको डी कर लिया है, सबसे पहले डिक्लेयर कर लिया वॉइड मेन के बाद करेक्टर नेम 25 ये हमारे पास स्ट्रिंग है। जब ब्रैकेट के अंदर आप उसकी रेंज दे देंगे यानी नेम 25 करेक्टर्स तक स्टोर ब्लॉक्स बन जाएँगे 25 करेक्टर्स तक आप उसको स्टोर कर सकते हैं, सिटी 30 और एज। इसी तरह से आपने मैसेज सी आउट पहले करवाया और उसके बाद सी इन एज करवा दी। इसी तरह फर्स्ट नेम एंटर करवाया, your city यानी सिटी आपने उसमें एंटर करवा दिया, फिर सिंपली उसने सी आउट स्टेटमेंट के थ्रू नेम, सिटी और एज जो है वो डिस्प्ले करवाया। डबल कोट्स के अंदर बेटा हमेशा हमारे पास जो है वो मैसेज होता है जो हम स्क्रीन पे शो करवाना चाहते हैं। जैसे उसने आउटपुट में लिखा हुआ your first name is और नेम के अंदर उसने कीबोर्ड से उस्मान एंटर किया था तो वो आ गया, सिटी के अंदर उसने फैसलाबाद एंटर किया था तो वो उसके अंदर, और ये जो है वो सिक्सटीन। इस तरह से ये आपके पास जो है एक सिंपली इनपुट और इनपुट किया वैल्यूज़ को और उसको आउटपुट करवा दिया। नेक्स्ट प्रोग्राम है 4.11 write a program that inputs a character and displays its ASCII code. ASCII code जो है हमारे पास पूरा एक आस्की टेबल होता है। जैसे पहले भी ए, आप लोग जानते हो कैपिटल ए की वैल्यू जैसे 65 होती है, स्मॉल ए की वैल्यू 97 होती है। अच्छा, उसी तरह से program I stream conio void main clear screen, screen को क्लियर करने के लिए फंक्शन होता है। Character C H A R A C, ये उसने एक वेरिएबल नेम लिया है C H A R A C, इसकी जगह आप कोई सिंपल सी भी ले सकते हो, करेक्टर सी या करेक्टर नेम। फिर आपने उसको एंटर कर लिया, सी इन कर लिया। अब जो अब जो आपने उसको सी इन किया, इसके इसको आपने इंटीजर टाइप के वेरिएबल नम वन में लिया। करेक्टर यानी कि अगर आपने कीबोर्ड से स्मॉल ए डिस्प्ले करवाया तो उसकी इंटीजर वैल्यू जो है वो आपके पास डिस्प्ले करवाने के लिए आपने इंटीजर टाइप का एक वेरिएबल नम वन ले लिया है। तो करेक्टर वाली वैल्यू नम वन में, तो आप सी आउट स्टेटमेंट देखें, the ASCII code for character, यानी यहाँ करेक्टर ए डिस्प्ले हो जाएगा। नम वन में उसके रेलिवेंट आस्की टेबल में जो वैल्यू होगी स्मॉल ए की 97 होगी, इसलिए नम वन की जगह 97 डिस्प्ले हो गया। तो इस प्रोग्राम के अंदर सिंपली हम एक करेक्टर और उसकी आस्की वैल्यू जो है, उसका आस्की कोड जो है वो डिस्प्ले करवा रहे हैं। नेक्स्ट है हमारे पास program, write a program that input dividend and divisor, it then calculates and displays the quotient and remainder. Quotient आपको पता है ऊपर वाली वैल्यू होती है जब हम उसको डिवाइड करते हैं, और रिमेंडर जो है वो हमारे पास नीचे वाली बाकी बचने वाली वैल्यू होती है। इसी तरह से उसने वेरिएबल्स डिवाइडेंड डिवाइज़र, ये उसने दोनों डिवाइडेंड और डिवाइज़र यानी जिसने डिवाइड होना है और जिसने डिवाइड करना है, डिवाइज़र और दोनों उसने कर लिए। क्वोशेंट स्लैश से आएगा चूँकि स्लैश ऊपर वाली वैल्यू देता है और परसेंटेज साइंस जो है वो बाकी बचने वाली वैल्यू देता है, इसलिए क्यू और आर में दोनों को दोनों को डिस्प्ले, दोनों का रिज़ल्ट आ जाएगा, डिवाइड का भी और स्लैश का भी और परसेंटेज साइन मॉडुलस ऑपरेटर का भी, क्यू और आर में फिर इन दोनों को उसने जो है वो डिस्प्ले करवा लिया है। <clears throat> वैल्यू उसने एंटर की थी ट्वेंटी और थ्री, आपने ट्वेंटी को अंदर रखा, तीन पे तकसीम किया तो आपके पास तीन छः अठारह आ गए, अठारह के नीचे जो बीस में से अठारह निकाले तो दो ऊपर आ गया छः और नीचे आ गया आपके पास दो। तो इस तरह से आपके पास ऊपर वाली वैल्यू क्वोशेंट और नीचे वाली वैल्यू रिमाइंडर जो है वो आपके पास रिटर्न हो गई। नेक्स्ट है हमारे पास 4.14 क्वेश्चन, उसमें है write a program that input two number swaps the values and display them them. आपने उनकी वैल्यूज़ को स्वैप करना है और उसको डिस्प्ले करवाना है। <clears throat> इसमें होगा ऐसे, पहले आपने दो नंबर्स एंटर कर लिए ए और बी, और आपने एक टेम्परेरीली खाली ब्लॉक ले लिया जिसका नाम आपने रखा टेम्प वेरिएबल। ए की वैल्यू आपने खाली उसमें डाल ली, बी की वैल्यू दोबारा आपने ए के अंदर डाल ली, यानी ए खाली हो गया था ना, चूँकि आप उसको टेम्परेरीली वेरिएबल में ले गए थे, बी की वैल्यू यानी बी के ऊपर बी वाली वैल्यू ए के ऊपर राइट करवा ली, तो टेम्परेरीली में जो स्टोर किया हुआ दोबारा बी में ले आए। तो इस तरह से इनकी वैल्यू स्वैपिंग का मतलब होता है बदल देना, यानी जो ए की वैल्यू वो बी की बन जाए, जो बी की वैल्यू वो ए की बन जाए। इस तरह से ये दोनों वैल्यूज़ जो हैं वो स्वैप हो जाएंगी एक टेम्परेरीली वेरिएबल के साथ। Thank you.